तो फाइनली दोस्तो होंडा ने अपनी CD 110 ड्रीम डिलर्स को कुछ नई अपडेट के साथ लांच किया है पहले की मुकाबले आपको इसमें कलरिंग कैसे देखने को मिलने वाली है इसकी प्राइजिंग क्या कुछ होने वाली है सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाली है तो चैनल पे अगर आप नई आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि हर रोज मैं बाइक से रेंडेट वीडियो इसको लाते रहता हूँ और इसमें आपको जहें साइलेंसर के ऊपर आपको जहें मफलर कवर भी देखने को मिलने वाला है और जो 5 स्पोक वील है उसमें आपको सिल्वर कलर के अलाइविल्स भी आपको देखने को मिलने वाली है color update की अगर दोस्तों बात की जाए तो इसमें आपको 4 color options जो है इसमें देखने को मिलते हैं black with red, black with blue and black with green and black with gray color जो है इसमें आपको देखने को मिलने वाला है इसके pricing के अगर बात की जाए तो एक showroom price आपको जो starting इसके मिलेगी 73,400 रुपेज की करीब और इसका engine जो है आपको 109.51 CC का 4 stroke engine अब इसमें आप देखने को मिलने वाला है जो कि BH6 के engine होने वाला है इसमें आपको जो है E20 fuel का support भी देखने को मिलने वाला है जिसकी power आपको 6.47 BHP की मिलेगी और इसका torque आपको 9.30 Nm का देखने को मिलेगा जिसमें पहले company आपको 6 year की warranty देती थी बट अभी company आपको 10 years की big warranty देखने को मिलने वाली है safety की तोर पर आपको जो है size 10 engine cut-up system और इसमें आपको जो braking system जो मिलने वाला है वो service braking system मिलता है headlight setup में आपको जो है इसमें halogen के headlamp setup मिलते कोई भी LED का इस्तमाल आपको देखने को नहीं मिलता है क्योंकि कम budget की कम price range की जो bike है उसमें आपको ज्यादा कुछ features तो नहीं मिलेगे इसमें graphics और थोड़े से आपको e-20 fuel यानि की थोड़े side changes आपको जो इसमें देखने को मिलने वाले हैं और 10 years के आपको जिसमें big warranty मिलती है तो बस इतने हैं आपको जो changes देखने को मिलने वाले हैं तो यही थी छोड़ी से अपडेट फिलाल वीडियो को यही इंड करते हैं तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर अगर आप नहीं हो तो चैनल को subscribe कर देना तो मिलता है एक नेक्स ब्लॉक्स में तब तक के लिए देखते रह झाल रहर आपको कर दो